हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अप टूडेट टैक्स की इंफॉमेट्व सीरीज पर एरियाना ट्रेंज, दुनिया के समंदरों का सबसे गहरा हिस्सा जिसके सबसे गहरे पॉइंट चैलेंजर डीप की गहरा ही है तकरीबन 11 किलोमेटर यहाँ पानी का प्रेशर इतना ज्यादा होता है जैसे कि किसी इंसान के सर पर सव हाथ ही रख दिये जाएं दोस्तों क्या आप सोच सकते हैं समंदर की इस तारीकी में भी जीवन पनपता होगा यहाँ पर साइंस फिक्षन या एलियन जीवों जैसे दिखने वाले अनोखे और डरावने जीव पाए जाते हैं जो किसी आजूबे से कम नहीं है चलिए हम इन जीवों के बारे में ज्यादा जानते हैं महरियाना ट्रेंच वेस्टन पैसिफिक में स्थित है इसकी लंबाई 2550 किलोमेटर है और मैक्जिमम विट 63 किलोमेटर है ट्रेंच के गहराई में सूरच की रोशनी नहीं पहुँचती और यहाँ पाए जाने वाले जीव या तो अंदे होते हैं या खुद अपने शरीर से लाइट एमिट करते हैं सबसे पहला अनोखा जीव जो पानी की इस गहराई में पाया जाता है वो है डंबो ओक्टोपस इस जीव का नाम 1941 के डिजनी मूवी डंबो के मेन करेक्टर डंबो एलिफेंट के नाम पर रखा गया है डंबो एलिफेंट के कान बहुत बड़े थे और वो इनकी मदद से उड़ सकता था डंबो ओक्टोपस की बोड़ी जेलेटिनस होती है और ये 7000 मीटर से गहरे पानी में भी जिन्दा रह सकता है ये 1883 में डिस्कवर किया गया था 8 से 12 इंच का ये जीव एक शिकारी जीव है और अपने शिकार को ये एक ही बार में पूरा निंगल लेता है गहरे पानी में रहने वाले इस जीव की बोड़ी हाई प्रेशर के लिए अनुकूल है और अगर इसको कम गहरे पानी में उपर की तरफ लाया जाए तो इसकी बोड़ी सही से फंक्शन नहीं करती है ये अपने बड़े कानों की मदद से तैरता है गहरे पानीयों में रहने वाला दूसरा जीव जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है मेरियाना स्नेल फिश मेंडक के बच्चों जैसी दिखने वाली ये मचली 8000 मेटर गहरे पानी में भी पाई जाती है और किसी भी मचली के लिए ये एक वर्ड रेकॉर्ड है ये मचली 11 इंच तक लंबी और 160 ग्राम तक वजनी हो सकती है ये फिश अंधी होती है और इसके अंडे भी डीप सी प्रेशर को जेल सकते हैं आगे बढ़ते हैं अगला मेरियाना ट्रेंच क्रीचर है ब्लैक सी डेविल या दूसरे डीप सी एंगलर फिश इस फिश के करेक्टर को 2003 की डिजनी मूवी फाइंडिंग नीमो में यूज किया गया था इस मचली के सर पर एक फिशिंग राउट टाइप स्ट्रक्चर एटाइश्ट होता है विच एमिट्स लाइट इसको इलीशियम या एसका कहते हैं इस फिश की फीमेल साथ से आठ इंच लंबी होती है और मेल सिर्फ एक इंच मेल फिश फीमेल फिश की बोड़ी से एटाइच हो जाती है और जिन्दगी भर एटाइच रहती है दीप सी एंगलर फिश फैमिली के एक और फिश फैन फिन सी डेविल भी मेरियाना ट्रेंच मे पाई जाती है, बीप सी वाटर में पाई जाने वाली नेक्स्ट मचली है बीप सी हैशेट फिश, ये बायो लुमिनिसेंस के जरीये लाइट एमिट करने वाली एक छोटी फिश है, जिसका साइज होता है 2 सेंटिमीटर से 12 सेंटिमीटर, इस मचली ने खुद को ऐसे एड़ेस्ट कर लिया है कि जो भी लिमिटेड लाइट अवेलेबल हो उसके अनुकुल ये आपने बॉड़ी की लाइट एड़ेस्ट कर ले और बड़े शिकारी मचलियों को दिखाई न दे ये मचली 2000 मेटर गहरे पानी तक पाई जाती है नेक्स्ट फिश इन दे लिस्ट इस बीट से ड्रैगन फिश ये एक छेंज की शिकारी मचली है जो 6000 फीट गहरे पानी में पाई जाती है ये मचली बायलुमिनिसेंस के जरीए अपनी बॉड़ी से लाइट एमिट करती है क्यूंकि ये फिश छोटी होती है इसलिए इसे दूस जली फिश भी मिलती है जो ओपेक होती है वो है बेंथो को डॉन जली फिश ये जली फिश भी बायलुमिनिसेंस एक्जिबिट करती है और इसका कलर होता है रेड ये जली फिश सी फ्लोर के करीब रहना पसंद करती है और इसके देड़ हजार टेंटेकल्स होते हैं जो इसे पानी में मूवमेंट में मदद करते हैं इसी टाइप का और एक क्रीचर भी मेरियाना ट्रेंच में देखने को मिलता है और वो है टैनोफोरा इन क्रीचर्स को कूम जलीस भी कहते हैं इसका साइज कुछ मिलिमीटर से लेकर देड़ मेटर तक हो सकता है ये क्रीचर्स भी बाया लूमिनिसेंस एक्जिपिट करते हैं इनकी बोड़ी जलाइटिनेस है और इसकी बोड़ी पर पंड़े वाली लाइट स्कैटर होती है जिससे रेंबो इफेक्ट देखने को मिलता है कूम जली प्रेडेटर्स हैं और ये प्लैंक्टन्स, क्रिल, एमफिपॉट्स और जली फिश वगयरा को खाते हैं ये कभी कबार दूसरे कूम जलीज को भी खा लेते हैं दोस्तों इन क्रीचर्स के साथ साथ 2000 मीटर की गहराई तक गौबलिन शाक्स और फ्रिल शाक्स भी दिखाई देती हैं तकरीबन 30 cm का एमफिपॉट जिसको जायंट एमफिपॉट कहा जाता है वो भी 7000 मीटर गहराई तक देखा गया है एमफिपॉट्स, क्रस्टेशियन्स हैं जो जनरली 2-3 cm के होते हैं लेकिन गहराई में पाया जाने वाला ये जायंट एमफिपॉट उनसे 10 गुना बड़ा है इस फेनोमिनो को टीप सी जाय जायंटिजम कहा जाता है बैरलाई फिशेस जिनको स्पूक फिश भी कहा जाता है वो 2000 मीटर तक की गहराई में पाये जाते हैं और इनका साइज 20 cm से 50 cm होता है इन सब के अलावा 10,000 मीटर गहरे पानी में सी कुकुमबर्स सी फ्लोर पर सर्वाइब करते हैं इन एडिशन श्रिम्स, स्केल वर्म्स, पॉलिचीट वर्म्स और जायजांटिक सिंगल सेल्ट और आमीनी फेरांस भी 10,000 मीटर गहरे पानी में आपजर्व किये गए हैं दोस्तो डीप सी क्रीचर्स पर बनाई गई हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तो अगर आपको कतर में चल रहे हैं अगर आप तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं एगली वीडियो में तन्यवाद